हम सबको लग रहा है कि हम सबसे सुरक्षित जगह हैं, लेकिन कोई सुरक्षित नहीं है। आज सुबह ही हमारे शहर में रूस का हमला हुआ है। युक्रेन में फंसी कटिहार की छात्रा nikki patel ने मैं मीडिया से कहा। निक्की युक्रेन के शहर इवानो फ्रैंकिव्स्क में यूनिवर्सिटी के हॉस्टल में रह रही हैं। उनके साथ हॉस्टल में करीब 500 छात्र हैं। इसमें से बिहार के भी कुछ छात्र हैं। निक्की समेत हॉस्टल के अन्य सभी छात्र डॉक्टरी की पढ़ाई कर रहे हैं। बताया जा रहा है कि युक्रेन के अलग-अलग हिस्सों में तकरीबन 15,000 भारतीय छात्र फंसे हुए हैं। युक्रेन और रूस में हो रहे सैन्य संघर्ष से वहां रह रहे भारतीय छात्र बेहद भयभीत हैं और उन्हें हर पल अनहोनी की चिंता सता रही है। ये छात्र जल्द से जल्द स्वदेश लौटना चाहते हैं। निक्की ने मैं मीडिया को बताया कि इवानो फ्रैंकिव्स्क शहर में ही लगभग 5000 भारतीय हैं जो युद्ध में फंस गए हैं। यहाँ हालात बेहद खराब हैं और कभी भी कुछ भी हो सकता है। गौरतलब हो कि पिछले कुछ समय से युक्रेन और रूस के बीच तनाव तेज हो गया था और फरवरी में स्थिति और भी बिगड़ गई। 22 फरवरी से रूस ने युक्रेन में अलगाववादियों के नियंत्रण क्षेत्र में सेना भेजनी शुरू की और 24 फरवरी से आधिकारिक तौर पर युक्रेन पर बमबारी शुरू कर दी। हालांकि युद्ध के हालात बनने पर छात्रों ने वहां से निकलने की कोशिश की, लेकिन वह निकल नहीं पाए। निक्की ने कहा कि हम लोगों ने फ्लाइट लेकर लौटने की कोशिश की, लेकिन कोई फ्लाइट हमें नहीं मिली। मीडिया रिपोर्ट्स के मुताबिक युक्रेन और रूस के बीच तनाव बढ़ने पर अचानक युक्रेन से आने वाली फ्लाइट्स के दाम आसमान छूने लगे। ये भी एक वजह थी कि छात्र वहां से समय रहते निकल नहीं पाए। हैरानी की बात है कि इन छात्रों से न तो सीधे तौर पर युक्रेन सरकार ने कोई संपर्क किया है और न ही भारत सरकार ने। निक्की ने कहा कि हमसे सरकार ने किसी तरह से संपर्क नहीं किया है, लेकिन हम उम्मीद करते हैं कि भारत सरकार संपर्क करेगी। हमें युक्रेन सरकार ने ये तक नहीं बताया कि यहाँ सुरक्षित ठिकाने कहाँ हैं जहाँ हम जा सकते हैं। हम सब हॉस्टल में हैं, हम सबको लगता है कि हम सबसे सुरक्षित जगह पर हैं, लेकिन सुबह मेरे शहर पर भी हमला हुआ है। छात्रों ने अपील की है कि कृपया हमारी मदद करें और हमारी सरकार से कहें कि वे हमारी मदद करें। इस बीच युक्रेन में भारत के राजदूत पार्थ सतपथी ने वीडियो संदेश में युक्रेन में फंसे लोगों से धैर्य रखने और अपने ठिकानों पर ही रहने की सलाह दी है। स्थिति बहुत नाजुक व तनावपूर्ण है तथा हम चिंतित हैं। हवाई मार्ग बंद हैं, सड़कें क्षतिग्रस्त हैं। मैं सबसे शांत रहने व हालात से धैर्य के साथ निपटने की अपील करता हूं। भारतीय दूतावास काम कर रहा है, उन्होंने वीडियो संदेश में कहा। हमें पता है कि कुछ जगहों पर एयर सायरन बज रहे हैं और बम धमाकों की चेतावनी हो रही है। अगर आप किसी ऐसी जगह पर हैं तो गूगल मैप के सहारे पास के बम शेल्टर में जा सकते हैं। इनमें से बहुत सारे जमीन के नीचे बने हुए हैं। हम एक संभावित हल तलाश कर रहे हैं। तब तक आप अपने ठिकानों पर रहें, बहुत ज़रूरत पड़ने पर ही बाहर आएं और अपने पास ज़रूरी कागजात रखें, पार्थ सतपथी ने कहा।
उन्होंने बताया कि भारतीयों से हम अपील करते हैं कि वे जहां हैं वहीं बने रहें। जो रास्ते में हैं वे अपनी जगहों पर लौट जाएं। जो कीव में फंस गए हैं वो यहां रहने वाले अपने रिश्तेदारों से कांटेक्ट करें। भारत सरकार, विदेश मंत्रालय और भारतीय दूतावास मिलकर काम कर रही हैं। आपको और सूचनाएं जल्द ही दी जाएंगी। वहीं दूसरी ओर भारतीय दूतावास ने युक्रेन सरकार को पत्र लिखकर फंसे हुए छात्रों की सुरक्षा सुनिश्चित करने को कहा है। युक्रेन में फंसे सीमांचल के छात्र भारत सरकार के लिए अपना संदेश मैं मीडिया को मैं मीडिया हूँ at the rate Gmail dot com पर भेज सकते हैं।